नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
ग्यारहवीं जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा अप्रैल तक लेने की तैयारी। Jharkhand लोक सेवा आयोग द्वारा ग्यारहवीं सिविल सेवा परीक्षा वर्ष 2023 में मार्च या अप्रैल में ली जा सकती है। इसके लिए कार्मिक विभाग जनवरी फरवरी 2023 तक लगभग 350 पद आयोग को भेजने की तैयारी में जुट गया है। कार्मिक विभाग के पास अब तक लगभग 40 पद मिले हैं। फरवरी 2023 तक लगभग 300 और पद आने की संभावना जताई गई है। इधर संभावना यह भी जताई जा रही है कि कैलेंडर अप टू डेट करने के लिए ग्यारहवीं और बारहवीं सिविल सेवा परीक्षा एक साथ ली जा सकती है। वहीं सातवीं से दसवीं सिविल सेवा परीक्षा 2020 में पूरी हो चुकी है। इस आधार पर ग्यारहवीं सिविल सेवा परीक्षा 2021 में होनी चाहिए थी, लेकिन 2022 समाप्त होने में लगभग डेढ़ माह बचे हैं। ऐसे में राज्य सरकार के नियम के अनुसार अब सिविल सेवा परीक्षा वर्ष के आधार पर जानी जाएगी। Jharkhand में सिर्फ खतियानी ही बने शिक्षक मंत्री। राज्य में उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीयता व नियोजन नीति के आधार पर ही शिक्षकों की नियुक्ति होगी। राज्य में प्रस्तावित स्थानीयता व नियोजन लागू करने की प्रक्रिया पूरी होने तक शिक्षक नियुक्ति के प्रावधान में सरकार बदलाव करेगी। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने स्पष्ट कहा है कि बिहार में केवल बिहारी शिक्षक बनते हैं तो Jharkhand में भी केवल खतियानी ही शिक्षक बनेंगे। हमारी सरकार ने थर्ड व फोर्थ ग्रेड की नियुक्ति को उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित नियोजन नीति से जोड़ा है। विधानसभा से इसे पारित करा दिया गया है। इसे लागू करने की प्रक्रिया पूरी होने तक नियुक्ति नहीं रोकी जाएगी। ऐसा भी नहीं होने दिया जाएगा कि इस दौरान ऐसे लोगों की नियुक्ति हो जाए जो इस प्रावधान के तहत नहीं आते हैं। उन्होंने कहा है कि हम किसी को यह कहने का मौका नहीं देंगे कि हमारी नीति के अनुरूप नियुक्ति नहीं हो रही है। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि इस पर जल्द निर्णय लिया जाएगा। अवैध खनन में भी पूजा सिंघल को बनाया जा सकता है आरोपी। प्रवर्तन निदेशालय ने पूजा सिंघल प्रकरण में अपनी रिपोर्ट राज्य सरकार को भेजी है। इसमें पूजा सिंघल द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए अपने और अपने पारिवारिक सदस्यों के नाम अर्जित की गई संपत्ति आदि का ब्यौरा दिया गया है। ईडी ने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा है कि सीए सुमन कुमार के ठेकेदारों से जब्त रुपए अवैध खनन से संबंधित है। इस राशि को अवैध खनन मामले में स्थानांतरित कर दिया जाएगा। अब अवैध खनन मामले में भी पूजा सिंघल को अभियुक्त बनाया जा सकता है। तीन से चार जिला खनन पदाधिकारी को भी अभियुक्त बनाने जाने की संभावना है। धनबाद में सीआईएसएफ कोयला चोर एनकाउंटर की होगी जांच, चार की मौत। धनबाद जिले के बाघमारा के बीसीसीएल ब्लॉक दो क्षेत्र की बेनीडीह मेन साइडिंग में शनिवार की देर रात सीआरपीएफ और कोयला चोरों के बीच हुई मुठभेड़ में दोनों तरफ से 10 से 12 राउंड गोली चली। इसमें चार लोगों की मौत घटनास्थल पर ही हो गई, जबकि दो लोग गंभीर रूप से घायल हैं। मुठभेड़ में दो जवान भी चोटिल हुए हैं। मृतकों में बाघमारा थाना क्षेत्र के रथटांड निवासी शाहजादा खान, अताउला अंसारी तथा तेलोटांड निवासी प्रीतम चौहान एवं सूरज चौहान शामिल हैं। इसमें तेलोटांड के युवक बादल रवानी एवं रमेश राम गंभीर रूप से घायल हैं। Jharkhand नगर निकाय चुनाव में हर बूथ पर तैनात होंगे छह कर्मी। अगले माह संभावित नगर निकाय चुनाव में प्रत्येक मतदान केंद्र पर छह छह मतदान कर्मियों की तैनाती की जाएगी। चूँकि प्रत्येक मतदान केंद्रों पर दो दो पदों, महापौर या अध्यक्ष तथा वार्ड परिषद के लिए मतदान होना है, इसलिए वहां मतदान कर्मियों की तैनाती में पी प्लस फाइव की व्यवस्था लागू की जाएगी। मतदान केंद्रों पर एक पीठासीन पदाधिकारी के अलावा पाँच अन्य मतदान कर्मी लगाए जाएंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने इसे लेकर सभी जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त को स्पष्ट दिशा निर्देश दे दिए हैं। बता दें, Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग ने निर्णय ले लिया है कि निकाय चुनाव में मतदान कर्मियों का चयन भारत निर्वाचन आयोग द्वारा लागू प्रक्रिया के तहत रैंडम तरीके से किया जाएगा। चतरा में मॉर्निंग वॉक के दौरान पंचायत सचिव को वाहन ने रौंदा। चतरा जिले के गिद्धौर प्रखंड मुख्यालय निवासी एवं मयूरहंड प्रखंड में पदस्थापित पंचायत सचिव दीनबंधु पांडे की सड़क दुर्घटना में मौत हो गई। साइकिल से मॉर्निंग वॉक पर निकले पंचायत सचिव को अज्ञात वाहन ने रौंदते हुए चला दिया। घटना रविवार की सुबह की है। जानकारी के अनुसार दीनबंधु पांडे प्रतिदिन के भांति रविवार को भी साइकिल से मॉर्निंग वॉक के लिए प्रखंड के बड़की नदी की ओर गए थे। सुबह करीब साढ़े पाँच बजे किसी अज्ञात वाहन ने इन्हें अपनी चपेट में ले लिया, जिससे वे गंभीर रूप से घायल हो गए और साइकिल पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। सुबह सड़क सुनसान होने का लाभ उठाकर चालक वाहन को लेकर भागने में सफल रहा। Ranchi में कांटाटोली फ्लाईओवर निर्माण कार्य में आई तेजी। Jharkhand के Ranchi के कांटाटोली फ्लाईओवर निर्माण का कार्य तेजी से चल रहा है, जिससे आने वाले दिनों में लोगों को कांटाटोली में लगने वाले जाम से राहत मिलेगी। निर्माण कार्य में तेजी लाने को लेकर ही अब शनिवार से कांटाटोली फ्लाईओवर निर्माण क्षेत्र में ट्रैफिक को वन वे किया गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी पिछले दिनों कांटाटोली फ्लाईओवर निर्माण कार्य का जायजा लिया था और वे खुद पहुंच कार्य की स्थिति को जाना था। इस दौरान मुख्यमंत्री ने कार्य में तेजी लाने को भी कहा था, जिसे लेकर अब कार्य में तेजी लाने का भरसक प्रयास भी किया जा रहा है। इसी कड़ी में कंपनी की तरफ से कांटाटोली फ्लाईओवर निर्माण क्षेत्र में वन वे लगाने की मांग की गई थी, जिसे लेकर Ranchi ट्रैफिक पुलिस के द्वारा इस क्षेत्र को वन वे किया गया है।
एमपी एमएलए कोर्ट से कांग्रेस नेता बंधु तिर्की को मिली राहत। एमपी एमएलए कोर्ट से विशेष न्यायिक दंडाधिकारी अनामिका किस्कू की अदालत ने आरोपी पूर्व विधायक बंधु तिर्की, वासवी किडो समेत छह लोगों को पर्याप्त साक्ष्य के अभाव में बरी कर दिया है। ये सभी सात साल पुराने एचईसी क्षेत्र के कुट्टे गाँव में प्रस्तावित विधानसभा भवन निर्माण क्षेत्र में हल चलाने, सरकारी कार्य में बाधा पहुँचाने समेत अन्य मामले में आरोपी थे। घटना को लेकर प्रशासन की ओर से 12 जुलाई 2015 को नगड़ी थाना में नामजद प्राथमिकी दर्ज की गई थी। सुनवाई के दौरान अभियोजन पक्ष के गवाहों ने घटना का समर्थन नहीं किया। इन गवाहों में चार गवाह लोक सेवक थे, जिसने बंधु तिर्की और वासवी किड्डो को पहचानने से इनकार किया था, जिसका लाभ आरोपियों को मिला है। Jharkhand में ठंड बढ़ने का पूर्वानुमान। Jharkhand में अगले पाँच दिनों के दौरान तेजी से ठंड बढ़ने का पूर्वानुमान है। राजधानी Ranchi समेत राज्य के अधिकांश हिस्सों में तापमान लगातार गिर रहा है। कनकनी बढ़ गई है। कई हिस्सों में तापमान सामान्य से नीचे चल रहा है। शनिवार को डाल्टनगंज में सबसे कम न्यूनतम तापमान 9.2 डिग्री दर्ज किया गया। वहीं यह सामान्य से पाँच डिग्री नीचे है। अधिकतम तापमान 28 डिग्री रहा। वहीं राजधानी Ranchi में अधिकतम तापमान 24.1 डिग्री और न्यूनतम तापमान 11.4 डिग्री दर्ज किया गया, जो सामान्य से दो डिग्री कम है। अधिकतम तापमान कम रहने से यहाँ दिन की धूप में भी ठंड का एहसास हुआ है। शहीद सूबेदार major Shanti Tirkey football tournament. रविवार से शहीद सूबेदार मेजर शांति तिर्की फुटबॉल टूर्नामेंट का आगाज हो रहा है। इस फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन किया जाएगा। इस टूर्नामेंट में लड़कों और लड़कियों की 16-16 टीमें हिस्सा ले रही है। टूर्नामेंट के सभी मैच नगड़ी प्रखंड के कोलाम्बी मोड़ स्थित जाजपुर स्टेडियम में खेले जाएँगे। बता दें, Ranchi के पिस्का नगड़ी के शहीद सूबेदार मेजर शांति तिर्की फुटबॉल टूर्नामेंट रविवार से शुरू हो रहा है, लेकिन यह एक संयोग ही है। फीफा वर्ल्ड कप का उद्घाटन भी रविवार को ही होने वाला है। बता दें, शहीद सूबेदार मेजर शांति तिर्की स्पोर्टिंग क्लब के तत्वाधान में आयोजित इस टूर्नामेंट से संबंधित प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। एम एस धोनी गुमला में खोलेंगे फार्म हाउस। राजधानी Ranchi से सटे सिमिलिया में लगभग 44 एकड़ जमीन पर समेकित खेती कर रहे भारतीय क्रिकेटर टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी अब गुमला जिले के सिसई प्रखंड स्थित मुरगू चैली टोली रोड में 100 एकड़ भूमि पर फार्म हाउस स्थापित करने की योजना बना रहे हैं। उन्होंने इस बाबत गुरुवार को संबंधित क्षेत्र का दौरा भी किया है। माना जा रहा है कि अगर उन्हें यह जमीन पसंद आ जाती है तो संबंधित भूमि पर हरियाली उतर आएगी, ग्रामीणों को रोजगार भी मिलेगा। चूँकि धोनी का फोकस इन दिनों समेकित खेती पर है, इसलिए कयास लगाया जा रहा है कि वे फार्म हाउस ही स्थापित करेंगे।
पलामू में छात्राओं की शिकायत पर शिक्षिका की गई नौकरी। पलामू जिला उपायुक्त कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय के प्रति काफ़ी गंभीर है। इस विद्यालय के माध्यम से बच्चियों को बेहतर शिक्षा प्रदान करने को लेकर उपायुक्त मनातू और चैनपुर स्थित कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय का निरीक्षण किया गया था। यह निरीक्षण बीते 9 नवंबर 2022 को किया गया था। तब विद्यालय की छात्राओं ने जिला उपायुक्त से कई तरह की शिकायतें की थी। इन शिकायतों को देखते हुए उपायुक्त ने गणित की शिक्षिका का संविदा समाप्त कर दिया है। धन्यवाद।
यदि आप।
चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.